एक बार फिर से आप सभी किसान साथियों का बहुत बहुत स्वागत। मौसम पूर्वानुमान का ये वीडियो आप देख रहे हैं और किसान साथियों, मैंने आपको कल एक कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से बताने की कोशिश की थी कि देश के कुछ राज्यों में लाइटनिंग के साथ बारिश हो रही है। जैसा कि आपने देखा ही होगा कि किस तरह से छत्तीसगढ़, पूर्वी Madhya prades, महाराष्ट्र के उत्तरी इलाकों में और उड़ीसा, पश्चिम बंगाल के कुछ इलाकों में जो है बादलों की गर्जना के साथ लाइटनिंग के साथ थंडरस्टॉर्म और साथ साथ हैवी रेन एक्टिविटी हो रही थी। इसके पीछे का कारण साइक्लोनिक सर्कुलेशन बना, जो कि उत्तरी छत्तीसगढ़ के ऊपर बना हुआ था और इसके प्रभाव के चलते बंगाल की खाड़ी से नमी भरी हवाएं चल रही थी। साथ ही साथ उत्तर भारत के पहाड़ी राज्यों पर आया पश्चिमी विक्षोभ बारिश देने में सक्षम था। तो ऐसे में मौसम बदला और देश के कई राज्यों में धूल भरी हवाओं के साथ बारिश हुई और ऐसे में कुछ इलाकों में ओलावृष्टि भी रिकॉर्ड की गई। तो अब आगामी समय में देश में कैसा मौसम रहेगा इसकी बात करेंगे। तो उनतीस फरवरी से लेकर तीन मार्च के बीच में देश भर में कैसा मौसम रहेगा इसकी मैं बात करने वाला हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो के अंत तक बने रहे और वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को ऑन करें ताकि आपके पास हमारे मौसम से जुड़े लेटेस्ट अपडेट लगातार पहुँचते रहे और समय समय पर अपडेट मिलता रहे। दोस्तों शुरुआत करते हैं उनतीस फरवरी के मौसम से, चूँकि कल उनतीस फरवरी को देश भर में कैसा मौसम रहेगा पहले इसकी बात करते हैं। लेकिन वर्तमान की परिस्थितियों की बात करें तो देश के अधिकांश राज्यों में मौसम साफ बना हुआ है। हल्के फुल्के बादल देश के कुछ राज्यों में है, बाकी तो मौसम जो है लगभग लगभग साफ बना हुआ है और साफ रहने की संभावना में नजर आ रही है। क्योंकि आपको बता दूं कि उनतीस फरवरी से देश के कुछ राज्यों पर बादलवाही आएगी और बारिश भी होगी। ऐसे में कौन से वो राज्य होंगे जहाँ पर बारिश हो सकती है, तो उत्तर भारत के पहाड़ी राज्यों पर पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव रहेगा। चूँकि आपको बता दूं कि मार्च के जो शुरुआती दिन है यानी कि एक मार्च से लेकर पाँच छः मार्च तक का जो समय होगा वो देश के कई राज्यों में व्यापक तौर पर भारी बारिश वाला हो सकता है। चूँकि आपको बता दूं कि उत्तर भारत के पहाड़ी राज्यों पर इस महीने का सबसे ताकतवर पश्चिमी विक्षोभ जो है आने वाला है और मैं कह सकता हूं कि साल दो हज़ार चौबीस का सबसे ताकतवर पश्चिमी विक्षोभ भी हो सकता है। तो ऐसे में अब इसके ऊपर नजर आएगी, देश के कई राज्यों में भीषण वर्षा देगा। उनतीस फरवरी की आप स्थिति देख सकते हैं कि किस तरह से देश के बाकी राज्यों में मौसम साफ ही नजर आ रहा है। मॉडल्स जो है इंडिकेशन दे रहे हैं कि बारिश की कोई ज़्यादा गतिविधियां नहीं होगी। आपको बता दूं कि पंजाब, हरियाणा, Delhi, राजस्थान, Madhya prades, Uttar Pradesh, बिहार, झारखंड सहित पूर्वोत्तर भारत के कई राज्यों पर मौसम जो है साफ रहेगा। और बारिश की जो संभावना है कल हमें मुंबई महाराष्ट्र पर नजर आ रही है और महाराष्ट्र के कुछ सेंट्रल पार्ट्स पर भी हो, हो सकती है, क्योंकि साइक्लोनिक सर्कुलेशन का प्रभाव जो है लगातार बना हुआ है। अरबियन सी से भी लगातार नमी की हवाएं चल रही है, तो उम्मीद है कि महाराष्ट्र के ऊपर नमी की मात्रा बढ़ सकती है और बादलवाही जो है देखने को मिल सकती है। कुछ इलाकों में गर्जना के साथ बारिश हो सकती है। बाकी तो आप देख सकते हैं कि कोई ज़्यादा बारिश की एक्टिविटी नहीं होगी। गुजरात में मौसम साफ रहेगा और बाकी पंजाब, हरियाणा, दिल्ली सहित उत्तर भारत के पहाड़ी राज्यों पर भी मौसम साफ रहने की संभावना है। हालांकि गिलगित, लद्दाख और जम्मू कश्मीर के कुछ इलाकों में बारिश होती हुई आपको नजर आ सकती है। हिमपात की भी संभावना में नजर आ रही है और पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव जो है एक मार्च से देश के कुछ राज्यों में बढ़ता हुआ आपको नजर आएगा। चूंकि आपको बता दूं कि राजस्थान के साथ साथ देश के कई राज्यों में एक मार्च से मौसम जो है बदलता हुआ आपको नजर आएगा। एक मार्च दो हज़ार चौबीस को आप देख सकते हैं कि मौसम जो है करवट ले लेगा। पंजाब, हरियाणा, दिल्ली सहित राजस्थान के कुछ इलाकों में बादल आएंगे। खासकर राजस्थान के बॉर्डरवर्ती इलाकों में बादलों की गर्जना के साथ बारिश की गतिविधियां भी आपको देखने को मिलेगी। जैसलमेर, बीकानेर, चूरू, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़ इन इलाकों में। तो दोस्तों अब आप देख पाएंगे कि जो बारिश की गतिविधियां हैं वो यहाँ पर बढ़ेगी। साथ ही साथ महाराष्ट्र की बात की जाए तो महाराष्ट्र के उत्तरी इलाकों में बारिश की गतिविधियाँ रहेगी, कोस्टल एरियाज पर और मुंबई में भी बारिश होने के आसार हमें नजर आ रहे हैं। तो कुछ कुछ इंटेंसिटी जो बारिश की है महाराष्ट्र पर रहेगी। साथ ही साथ बाकी तो देश में मौसम ज़्यादा नहीं बदलेगा। आप देख सकते हैं कि छत्तीसगढ़, Madhya prades, गुजरात, साथ ही साथ पूर्वोत्तर भारत, पूर्वी भारत के कई राज्यों में मौसम साफ रहेगा। और दक्षिण भारत की बात की जाए तो दक्षिण भारत के अधिकांश राज्यों में मौसम साफ रहने की संभावना है। केरल के तटीय इलाकों में और तमिलनाडु के तटवर्ती क्षेत्रों में हल्की फुल्की बूंदाबांदी वाली बारिश होने के आसार आसार हमें नजर आ रहे हैं। और अब बात करते हैं 2 मार्च 2024 की, तो 2 मार्च को आप परिस्थितियां देख सकते हैं कि बदलती हुई नजर आ रही है। उत्तर भारत पर इस इस महीने का सबसे ताकतवर पश्चिमी विक्षोभ हो सकता है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि किस तरह से देश के एक बड़े इलाके को प्रभावित करता हुआ नजर आ रहा है। पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, Madhya prades, गुजरात, महाराष्ट्र, साथ ही साथ Uttar Pradesh, इन तमाम राज्यों में मध्यम से तेज वर्षा की संभावना में नजर आ रही है। चूँकि आपको बता दूं कि उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर और हिमाचल में भारी से कुछ इलाकों में अति भारी बारिश की भी आशंका नजर आ रही है और मैदानी इलाकों में ओलावृष्टि भी आपको रिकॉर्ड की जाएगी, व्यापक तौर पर भी ओले गिर सकते हैं। तो ऐसे में सावधानी की आवश्यकता तीन फरवरी तीन मार्च से ही आपको रखनी होगी। साथ ही साथ आपको बता दूं कि बाकी तो मौसम जो है नहीं बदलेगा, लेकिन हाँ धूल भरी हवाएं देश के कई राज्यों में चलेगी, खासकर दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, Madhya prades, राजस्थान, गुजरात, इन इलाकों में धूल भरी हवाएं चलने की संभावना है। और बाकी आप देख सकते हैं कि बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल और पूर्वोत्तर भारत में मौसम साफ रहेगा, हल्की फुल्की बूंदाबांदी पूर्वोत्तर भारत के राज्यों पर हो सकती है। बाकी आप देख सकते हैं कि दक्षिण भारत में भी मौसम कोई ज़्यादा नहीं बदलेगा। अब बात करते हैं 3 मार्च 2024 की, तो 3 मार्च को आप देख सकते हैं कि बारिश का पूर्णतः प्रभाव जो है उत्तर भारत के पहाड़ी राज्यों पर रहेगा और उम्मीद तो यह है कि जम्मू कश्मीर, हिमाचल में भीषण बारिश होगी, साथ ही साथ ओले गिर सकते हैं। और आपको बता दूं कि उत्तराखंड के भी कई इलाकों में भारी बारिश होने की संभावना है। दिल्ली पर भी भारी बारिश होती हुई आपको नजर आएगी 3 मार्च को। मॉडल ऐसा इंडिकेशन दे रहे हैं और आगे या कुछ बदलाव होता है मैं आपको तमाम अपडेट देता ही रहूँगा, चूँकि मॉडल से और मॉडल्स में जो इंडिकेशन है वो चेंजेस होते रहते हैं, तो आपको मेरे साथ बने रहना होगा क्योंकि मैं आपको लगातार अपडेट देता रहूँगा। तो आप देख सकते हैं कि इस तरह से Uttar Pradesh, बिहार, झारखंड, Madhya prades, राजस्थान, गुजरात, इन अधिकांश राज्यों में मौसम जो है बदला हुआ रहेगा और आकाश में बादल रहेंगे, तेज बारिश कुछ इलाकों में होगी, ओलावृष्टि से इनकार नहीं किया जाएगा। तो मौसम जो है देश के कई राज्यों में बदलेगा और पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव के चलते ये सब गतिविधियां जो है बारिश की आपको रिकॉर्ड की जाएगी। साथ ही साथ मौसम के बदलने की जो गतिविधियां है वो महाराष्ट्र तक रहेगी, तेलंगाना में भी मौसम बदल सकता है और छत्तीसगढ़, उड़ीसा के भी कुछ राज्यों में मौसम जो है आपको बदलता हुआ नजर आएगा। और अरेबियन सी से भी लगातार नमी की मात्रा बढ़ेगी, तो अब हमें उम्मीद है कि गुजरात पर भी बारिश की गतिविधि आपको नजर आ सकती है और पूर्वोत्तर भारत की तरफ लगातार ये बारिश का प्रभाव जो है अब आपको बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो दोस्तों आपने जाना है कि उनतीस फरवरी से लेकर तीन मार्च के बीच में देश भर में कैसा मौसम रहेगा। उत्तर भारत के पहाड़ी राज्यों पर ताकतवर पश्चिमी विक्षोभ आ रहा है, जिसके प्रभाव के चलते देश के कई राज्यों में तेज बारिश बारिश होने की संभावना में नजर आ रही है और ऐसे में आपको सावधानी की आवश्यकता रहेगी। और आपको बता दूं कि धूल भरी हवाएं और आकाशीय बिजली, साथ ही साथ ओलावृष्टि का जब आपको लगे कि हाँ मौसम बदल रहा है, ओलावृष्टि हो सकती है, तो पहले से ही सुरक्षित रहें और सावधान रहें, क्योंकि ये समय प्री मानसून एक्टिविटी का होता है और इसमें तेज बड़े आकार के ओले गिरते हैं, आकाशीय बिजली गिर सकती है और तेज हवाएं चल सकती है, तो ऐसे में नुकसान की आशंका रहेगी। तो फिलहाल मौसम पूर्वानुमान की इस वीडियो में इतना ही। लगातार चैनल पर बने रहें, सपोर्ट कीजिएगा और हाँ दोस्तों आपसे निवेदन है कि सब्सक्राइब भी कीजिएगा।
फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।